आप सब अच्छे होंगे तो गाइस परिच्छा मंतन का हम यह डिटेल समरी कर रहे हैं जो वन डे एक्जाम्स के लिए वेरी वेरी इपोरेट तो बहुत सारे वीडियो जो हम इस पर बना चुके हैं आप प्रिवेस एर में जाकर देख सकते हो आप प्ले लिस्ट में जाकर चे अब बहुत इंपोड़ेंट कोश्चन से में वही टापिक्स बदा रहे हैं जो इंपोड़ेंट हैं और वही पॉइंट को नोट डाउन कर रहे हैं जो एक्जम्स में पूछे जा सकते हैं ठीक है तो स्टार्ट करते हैं देखो यह क्लाइमेट एडप्शन सम्मेट हुई है क्लाइमेट एडप्शन सम्मेट हुई है ठीक है दोस्तों 2020 में आपने देखा कि जल्वाईव संकट और त्यजी से उबरा है बहुत सारी चीजें आसे ऑस्टलिया एमाजन भारत के कही हिस्सों में देखा कि जंगल में भीचा डाग लगी थी एमाजन बसानों जो ब्रजील क्लाइमेट एडप्शन सम्मेट 2021 संपुनिंग और इससे में हमारे जो पी एम सावें पुद्धार मंत्री जी वहने भारत का प्रजिनित किया ठीक है क्लाइमेट एडप्शन सम्मेट 2021 वर्चुली हुई और ही क्या हुई यह नीदर लेंड में हुई दोस्तों का हुई कि इसके अंत में होने वाले अब आपदा रोदी सरचना पर तीसरे अंतरश्टे सम्मेट में भाग लेने के लिए आम अंतित के और निदर लेंड वर्चुल तरीकी से वर्चुल का मतलब होता है दोस्तों जो कंप्यूटर के तुर यानिकि ऑनलाइन जो मीटिंग होती है उ दोस्तों और आदश्ता की दिए अद्द अद्श्टा की थे इस में इस में गलास्गों में आयुजीत होने वाले सेक्ट्राश जलवईू करवाई सिकर संभिलन यान की यूए नहीं अब ट्रफलसी कोटिक कोट ट्रिंटी शिक्स का अधार निमित करेगा जो गलासगों है 26 होगा कहा होगा ग्लासगो में दोस्तों ठीक है इध्यान रखना वर्स 2021 का जलवायू करवाई सिखर संभिलन कहा होगा ग्लासगो में भारत का जो लच्छ है जो लच्छ वर समने अधारत किया है 2030 तक हमें नवीनी क्रतियान की रेनेवल एनरजी के लिए 450 गिगाबार्ट उर्जा की छमता के इस्तर तक ले जना है ठीक है वहीं भारत के एलेडी बल्व के इस्तमाल द्वारा प्रत्य वर्स तीन पॉइंट दो क्रूट टन कारवन डाई आक्साइड का उच्छ जन कर रहा है वहीं इसके अर्थिक बारत सरकार द्वारावर्स द्वारत तीस तक 26 मिलियन एक्टर बंजर भूमी को हराबरा करेगा इसके असी मिलियन गामीर परवारों को जलापूरती से जोड़ अधर है यह बहुत सरे इंपोर्टेंट है पॉइंट आप देख के जाएगा उसके बलते दोस्तों आई ऐसे बोलते हैं इंटरनेशनल स्वार एलाइंस ठीक है है हम बात करें क्लाइमेट एमिशन समेट 2020 की वेरी इंपोर्टेंट पी क्या है समझो आरे दिसंबर 2020 को जलवायू प्रवतन से नेपटने के लिए विबन देशो दौरा पैरिस जलवायू समझते के लहत अबनाए को पाईयों कि समिच्छागरने के लिए क्लाइमेट एमेसन समयर 2020 का में इसक्ष्पा आईक इसकी अडर्चित है कि उस साइकतुराष्ट युनाइटिट किंग्डम और फ्रांस द्वारा साइकतुरूप से कि यह यह यूएन ने और यूके और फ्रांस सुरी फ्रांस के द्वारा ठीक है उसके बाद मुख्य बिंदू दिखा जाए जलवायू परवरतन से ने पटने के लिए वर्थ 2015 में पहरेश जलवायू समझोती प्रस्ताचर किये थे कब 2015 में इस समझोते में वैस्ट्विक ताप रद्दी की ओध्योगिक पूर के तापमान पर उसकी तुल नाम है उसके इस वन पॉइंट फैब्रीश सी तक सीमित करने को लेकर प्रत्वज़ता व्यक्त की यह आपको जो टेंपरेचर लेवल है वह वन पॉइंट फैब्रीशी तक रखना है अगर हम देखा जाए वैस्विक उत्रजन की बात करें ग्लोबल उत्रजन की बात करें तो चीन में प्रशन के साथ दूसे नंबर पर है थर्टीं प्रजांट के साथ यूरोपिय संग दोस्तों पर है एट पॉइंट परन के योगदान के साथ ठीक है इंडिया में उत्रजन की स्तिति को अगर बर्दमान में देखा जाए तो दोजार बीश के सुवात में यूएन की रिपोर वर्स 3.3% के उस्त से भाहुत कम है ठीक है भारत के प्रयास की बात करें दोस्तों भारत में वर्स 25 की तुना में कार्बन उप्सेजन को 21% तक कम किया है अगर 2005 के लेवल से देखें 2005 के इस तर से तो कितना 21% उसको कम किया गया है इसकी सोर उख चमता वर्स 24 के मकाबले 33.37 गी गए है थाटीज गीगावाट 2020 में कितने हो गए दोस्तों 36 गीवाट वह गई है अच्छा उजा चमता की ममनें भारत ने वर्स 2030 तक चार सो पचास गीवाट तक के उजा उत्वाद्म के लच इंदारे किया है दोजार तीस तर कितना लच रगा है चार सो पचास गीवाट ठीक है हम आगे बात करते हैं जंगलों में लगती आग आप देख सकते हूं कहां का लगी इस नौट एवरी इंपोर्टेंट क्रिपड को देश है समुद्री जीवों के सरच्छन के लिए केंद्रिय पर्यावान वन एम जलवायु मंत्रल में 28 जन्मरी 2021 को देश की राजदानी नहीं दिली मैं राश्टी समुद्री कच्छुआ कार्योजन नेश्टनल मरीन टर्टल एक्सेन प्लान टू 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 का heeft टू टंटी 6 पर दिसान heating जारी कि इस मैं कि समुद्री शूं के दिरखालेक अस्तित को शिनशित करने नतुद एक संवन्मुद्र भांदरी तंत के माधम से समुद्री कच्छों और समंद्र प्रजातियों के लिए एक विवार और स्वर्ष्प समुद्री पारस्तितितक तंत्र का निर्मा करना है एक प्रॉजेक्ट रीहब की बात करें दोस्तों के के वी आई सी जो है के वी आई सी जो है दोस्तों केंद्रिये खादियों दो गाम जिसे बोलते हैं खादियों गाम अद्दो गायोग जो है उसने पंद्रे मार्थ हुजार रिकी इसको देश में मान मादमक्की बाड मादमक्की ये अनुक्की पर जना से मदमक्की के मादम से हाती मानव हमलों को कम करने की परिजना प्रोजेक्ट रीवाड रीवैब मॉजेक्ٹ रृजेक्ट यहीन एलिपन्ट रिजुमास sl servic सब्सक्राइब करके उत्री सपेद राइनों की वाइट राइनों का एक भूड बनाया है जो कि बरतना में किवल दो त्री सपेद राइनों है सब्सक्राइब करके उत्री सपेद राइनों मौझूद है और यह अफ्री की महादीप में दो अलग छेत्रों में पाई जाते हैं उलेकनी है कि सपेद राइनों को अंतराश्टिय प्रकरती सर्च्ण्षन यान कि इंटेर नेश्टनल यूनियन फूर कंजरविशन आप नीचर की रेड लिस्ट लाल सुचि में निकट संकत ग्रस्त यानिकि उससे नियर ठ्रेटरंड की स्रड़ी में रखा गया है इसकी साधिक में दोलूल लुक छित्रौं पाई जाते हैं तो इसको क्या रखा गया लाजश्गी में निकट संक्रत ने हैं कि नीर आolina यूर इसकी उपर जाती है जो है उतरी सपेद राहेनों को को सथ्ट में रखा गया है करें ग्लोबल वार्मिंग एंड फॉसिल फ्यूज की यह देखो क्या है कि दिसम्बर 2020 में दुनिया के प्रमुक अनुसंदान संग्टान सहिक्त्राक्ष्ट की सहयोग से बनी उत्पादन अंतर रिपोर्ट जारी की इस रिपोर्ट में पाया गया कि अगर हम दुनिया को ग्लो के मताबिक आगे बढ़ने के लिए अगर बात की जाए तो सामय कुरूप से जीवास मीदम के उत्पादन में 6% सालाना की गरावट की आप सकता होगी यह निया आप पौर साल 6% सालाना क्या करना पड़ेगा गरावट दर्ज करानी पड़ेगी सौदिय अरब रूस और अमे कितना उत्पादन सामय की दो परशेंट वार्षिक बढ़ रहा है कितना दो परशेंट वार्षिक बढ़ रहा है दोस्ते ठीक है रिपोर्ट की मानन तो कोविड नैंटीन से तेल और गैस में काभी प्रवावत हुआ है और पारमेक अन्मान की एकॉर्डिंग जीवास मीधन का उत्पादन वर्ष पर साथ प्रशन तक गिरा गया है कोविड नैंटीन के आप देख सकते हो कितनी चीज़ा हुए आप इब देख सकते हो अभी तक देखा था जीवास मीधन उत्पादन और खपत के लिए जिम्मेदर सेक्ट्रों को कोविड नैंटीन उपाय हो मैं दोसो तीस बिलियन अमेर्की डॉलर से अधिक की लागत दी है जो कि स्वाच छोजा लगा एक्किशो पचास बिलियन अमेर्की डॉ जो दिसम्मर दोजार बीस को न्यूजलेंड सरकार ने जल्वायू परवतन और ग्लोगल वर्मिंग के घातक प्रवाव को अखिल करने के बाद देश में जल्वायू अपातकाल की गोश्टन की जल्वायू अपातकाल क्या है कि ऐसी इस्तिती को घंगत करता है इंडिकेट क के द्वारा न्यूजलेंड सरकार से जल्वायू अपातकाल गोश्ट करने की मांग की गई थी एवं इस क्राइमेट एमर्जेंसी की पीछे तर्क यह दिया गया था कि वर्तमान में माना मौसम्त की अत्रजिक चर्मावस्ता वन नजीव संपता का सरच्छा और स्वच्छ सम वीडियो हम कंप्लीट कर लेते हैं कि यह कंप्लीट हो चुका है दोस्तों सो प्लीज लाइक सब्सक्राइब एंड कमेंट करते रहेगा थोड़ा इंगीज होंगे हम तो आगे बढ़ाएंगे और भी अच्छा बनाने की कुशिस करेंगे दोस्तों यह आगे नेक्स वीडिय अब इन्वारिमेंट को दोस्तों ठीक है यह नेक्स वीडियो में देखेंगे तो नाव थांक यू फॉर वाचिंग इट अन लव यू अल